आज आप afghanistan की राजधानी kabul के एयरपोर्ट की ये तस्वीर देखिए। आज पूरी दुनिया में इस तस्वीर की चर्चा हो रही है और ये शायद इक्कीसवीं सदी की सबसे त्रासदी भरी और भयावह तस्वीर है। आप भी देखिए।
जय भारत, welcome to you. अगर आप नए हैं, सब्सक्राइब करके बेल टच करके सबसे ऊपर की बेल ऑन कर लें, जिससे हमारी वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे।
जैसे ही Taliban ने afghanistan की राजधानी kabul को अपने कब्जे में लिया, वैसे ही हजारों लोग अपनी जान बचाने के लिए एयरपोर्ट की तरफ भागने लगे। इसी दौरान आज सुबह वहां से अमेरिकी एयरफोर्स का एक विमान उड़ान भर रहा था अमेरिका के कर्मचारियों को वापस ले जाने के लिए, और ये लोग अपनी जान बचाने के लिए इस प्लेन से लटक गए, क्योंकि ये अपनी जान जोखिम में डालकर भी किसी भी तरह यहां से जाना चाहते थे। देखिए, afghanistan छोड़कर जाना चाहते हैं, लेकिन जब इस विमान ने टेक ऑफ किया तो कुछ लोग इस विमान से लटक गए, ये सोचकर कि इस विमान से लटकने के बाद ये शायद और शायद जो लोग बच गए उनकी किस्मत में भी ऐसी ही त्रासदी लिखी है। ये दोनों लोग तो हवाई जहाज से नीचे गिरकर मरे और बाकी के लोग जो नीचे रह गए उनकी किस्मत में भी यही लिखा है, आज नहीं तो कल। और सबसे दुख की बात यह है कि पूरी दुनिया में इस समय सन्नाटा छाया हुआ है, एक भी शक्तिशाली देश इस पर बात करने को तैयार नहीं। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये वहां के राष्ट्रपति भवन की तस्वीरें हैं। एक जमाने में ये वहां के राष्ट्रपति अशरफ गनी का डेस्क हुआ करता था, उनका ऑफिस हुआ करता था, और अब वहां Taliban का कब्जा है। इस सब के बीच afghanistan के राष्ट्रपति अशरफ गनी देश छोड़कर भाग गए हैं और अब वो अमेरिका में शरण ले सकते हैं, ऐसा कहा जा रहा है। afghanistan से मिल रही रिपोर्ट्स के मुताबिक अशरफ गनी के साथ पैसों से भरी हुई चार गाड़ियां थीं और उन गाड़ियों में पैसा भरा हुआ था, और ये पैसा इतना ज्यादा था कि उन्हें कुछ पैसा एयरपोर्ट के रनवे पर ही छोड़ना पड़ा, क्योंकि उस समय अपनी जान बचाना ज्यादा जरूरी है, तो वो काफी पैसा हवाई अड्डे पर ही छोड़कर भाग गए। लोगों को उम्मीद तो ये थी कि अमेरिका afghanistan को Taliban की गुलामी से आजादी दिलाएगा, लेकिन हुआ बिल्कुल। और अब अमेरिका के पत्रकारों ने भी तालिबानियों के कानून को मानना शुरू कर दिया है। उदाहरण के लिए आप अमेरिका की एक महिला पत्रकार की ये दो तस्वीरें देखिए। जब तक kabul पर Taliban का कब्जा नहीं हुआ था तो ये महिला पत्रकार सामान्य कपड़ों में रिपोर्टिंग कर रही थी, लेकिन जैसे ही Taliban का कब्जा हुआ अब पत्रकारों को भी बुर्का पहनना पड़ रहा है। ये महिला पत्रकार रिपोर्टिंग कर रही थी तब तालिबानियों ने इनसे दूर खड़े होने के लिए कहा क्योंकि वो एक महिला है। और अब आने वाले दिनों में वहां पर मौजूद तमाम महिलाओं की जिंदगी ऐसी ही होने वाली है।